ये यहाँ पर ना हमारे आ जाते हैं बंदर डेली की डेली और इतनी गंदगी करके चले जाते हैं ना। सीढ़ियों में ना पोटी कर जाते हैं, कभी कुछ लेकर आ जाते हैं कचरा कहीं का, कभी कुछ मतलब बस पूछो ही मत। खैर मैं यहाँ बंदर को देख रही थी और यहाँ पर ना आ, बना रही थी, नाश्ता तैयार कर रही थी एक्चुअली। तो हस्बैंड जी बोल रहे थे कि इसको केला दे दे, केले रखे तो हैं। तो फिर मैं बोल रही थी कि है ना आदत पड़ जाएगी अगर मैं ना इसको दूँगी तो, इससे अच्छा तो अगर आपको डालना है तो फिर ना आप छत पे डाल आया करो। तो यही बात हो रही थी। फिर ना इन्होंने ना दे दिया था कि है ना खा लेंदे, खाएगा। और ये देखिए कितने आराम से बैठ कर के खा रहा है यहीं पर ही, उसको बिल्कुल भी डर नहीं है कि है ना मैं यहाँ पर बैठा हूँ कोई मुझे डांटेगा या भगाएगा, कुछ नहीं, डरते ही नहीं मुझे तो। अब तो ये ऐसे हो गए हैं कि है ना मैं इनको भगाती भी हूँ ना तब भी इनको डर नहीं लगता। ज़रा ज़रा सा गेट खुला रह जाए बस फ्रिज में से कुछ ना कुछ निकाल कर ले जाते हैं।
देखो ताई ताई तुम अच्छी हो।
कहाँ जा रहा है? कैसी है ताई?
अच्छी।
और ताऊ?
अच्छी।
ताऊ भी अच्छी? ताऊ भी अच्छी।
नहीं।
स्कूल में जाएगा?
हाँ।
स्कूल में क्या नाम लिखाएगा?
अंशु।
अंशु। हम पापा का?
नाम।
पापा का क्या नाम लिखाएगा?
हिमांशु।
हिमांशु। और मम्मी का?
पूनम।
और ताई का क्या नाम लिखा के आएगा?
ताई।
ताई का ताई नाम लिखाएगा। और ताऊ का क्या नाम लिखाएगा?
रोहन।
<laughs> सिखा रहे ताऊ, सिखा रहे।
ताई का नाम नीतू। क्या लिखाएगा?
तुन।
ताई का नाम क्या लिखाएगा?
तुन।
नीतू।
और हर्ष और भैया का क्या नाम लिखाएगा?
भाई अच्छे भाई का नाम।
हाँ, क्या लिखा के आएगा स्कूल में? क्या नाम लिखा के आएगा?
अच्छे भाई।
अच्छे भाई।
<laughs> एक्चुअली इनको आज है ना बाहर जाना था तो ये जल्दी उठ गए थे, तो इनको मैंने जल्दी नाश्ता वगैरह करा दिया था। और अभी मैं ना आ, मिल रही हूँ आपसे शाम के टाइम मिल रही हूँ। और अभी मैंने ना आरती वगैरह कर ली थी और उसके बाद में मैं यहाँ खाने की तैयारी कर रही हूँ। सुबह मैंने कल की वीडियो में दिखाया था कि भिंडी बनाई थी, तो उसी से हम लोगों का हो गया था, हर्षित का भी और मेरा भी, और भोग भी मैंने उसी से ही लगा दिया था। लेकिन अभी रात के टाइम में मैं इनके लिए ना तोरई बना दे रही हूँ, क्योंकि ये ना सुबह तो ये चले गए थे तो इन्होंने खाना वगैरह नहीं खाया था, लेकिन रात के टाइम में ना मैंने तोरई बना ली थी। लेकिन जब ये आए ना तो आते आते इनको एक बज गया था और मैंने इनसे खाने की पूछी तो इन्होंने बोला कि हम लोग है ना खाना खा कर के ही आए। तो खैर ना यहाँ पर ना बस मैंने तोरई बना ले रही हूँ। तो तोरइयों को मैंने छील लिया था। पहले मैंने ये वाली कढ़ाई रखी थी कि मैं इसमें बनाऊँगी, फिर मैंने देखा कि अरे ये वाली कढ़ाई रखी हुई है जिसके अंदर मैंने सुबह पूड़ी बनाई थी, तो इसका मैंने ना तेल थोड़ा सा कम कर लिया है। और वैसे मैं कम ही तेल लेती हूँ कि ना हाथ के हाथ ख़त्म हो जाए, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत बच जाता है, तो फिर मैं ना एक बार मैं ना सब्ज़ी वगैरह छोंक लेती हूँ या फिर पराठे वगैरह बना लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने तेल गर्म हो रहा है ना, इतनी देर में मैं थोड़े बहुत ये बर्तन वगैरह रखे हुए हैं ना बास्केट के अंदर, तो इनको मैं रखने लग गई थी। तो अभी तेल भी है ना गर्म हो गया था। ये वाली कढ़ाई का है ना बॉटम जो है वो घिस घिस के पतला ही हो गया ऐसा लगता है। तो फिर ना जल्दी गर्म हो जाता है तेल इस वाली कढ़ाई का। तो फिर मैंने ना हींग डाल दी थी और जीरा डाल दिया था। किसी सब्ज़ी में डालो या ना डालो, लेकिन तोरई ऐसी सब्ज़ी है जिसके अंदर हींग डालना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद में मैंने ना कसूरी मेथी डाली थी, थोड़े बहुत मसाले डाले थे, सिंपल से मसाले डाल करके और फिर तोरई बनाती हूँ। कुछ भी ज़्यादा इसके अंदर ताम झाम कर देती हूँ ना तो फिर इनको पसंद नहीं आती। इनको बिल्कुल है ना जो तोरई का जो रियल टेस्ट है ना वही अच्छा लगता है। बोलते हैं कि कुछ भी मत किया कर, जो रियल इसका टेस्ट होता है ना वही रहने दिया कर। और बस उसके बाद में तोरई डाल करके, पानी डाल करके, नमक डाल करके बस इसको बनने के लिए मैंने ना यहाँ पर छोड़ दिया था कि ये बनती रहेगी धीरे धीरे। तो ढक करके इसको मैंने छोड़ दिया था। और फिर ना मेरे पास में यहाँ पर धनिया रखा आया हुआ था, जन्माष्टमी पे मैंने मंगाया था, पंजीरी बनाई थी ना धनिया की, तो फिर थोड़ा सा ज़्यादा करके मंगाया था क्योंकि मेरे पास धनिया ना ख़त्म भी होने वाला था। तो उस टाइम से ना मेरी तबीयत ही थोड़ी ऐसी चल रही है, तो फिर ना मैं धूप नहीं लगा पाई थी और इन दिनों ना बिल्कुल धूप नहीं निकल रही है हमारे यहाँ पर और बारिश का कोई वो नहीं रहता है, पता ही नहीं चलता कब आ जाती है। तो धनिया एकदम सही है, सूखा ही है, कोई ज़्यादा वो नहीं है दिक्कत। तो बस मैं इसको थोड़ा सा ना ऐसे ऊपर ऊपर से ऐसे बीन लूँगी कि कुछ कंकड़ वगैरह तो नहीं है। और बाकी तो फिर मैं ना इनको, इसको पीसूँगी ना तो पीस करके छानूँगी तो ये हो जाएगा। तो यहाँ पर ना मैंने कढ़ाई चढ़ा दी थी और इसके अंदर मैंने ये धनिया डाल दिया है ताकि इसके अंदर अगर थोड़ी सी नमी वगैरह होगी भी ना तो वो निकल जाएगी। तो हमें कलर वगैरह चेंज नहीं करना है, बस इसकी जो जो नमी सी है इसके अंदर थोड़ी सी वो निकल जाए। इतना मैं इसको थोड़ा सा है ना फ्राई कर ले रही हूँ, ड्राई रोस्ट ही कर रही हूँ, मतलब ज़्यादा वो नहीं कर रही हूँ। और तो यहाँ पर मैं इसको है ना दबा करके देख रही हूँ, चेक कर रही हूँ कि है ना एकदम क्रंच करके टूटने चाहिए। अगर टूटते हैं तो फिर मतलब हो गए हैं। तो अभी थोड़ा सा ऐसे नहीं हुए थे तो फिर मैंने इनको है ना देखती रह रही हूँ बार में क्योंकि मुझे कलर चेंज नहीं करना है, इसका रियल वो ही रखना है। और जैसे जैसे जो ना दूसरी एब्रोड कंट्रीज़ होती है, दूसरी कंट्रीज़ होती है जहाँ पर है ना सनराइज़ ही नहीं होता है, जहाँ पे सूरज ही नहीं निकलता है है ना महीनों महीनों तक, तो वहाँ पर लोग है ना इसी तरह से करते हैं। तो यहाँ पर ना मेरा ये हो गया था तो मैं इसको बस थाली में डाल दिया था जिससे कि ठंडा हो जाए। और यहाँ पर ना मैं सब्ज़ी को भी चेक कर ले रही हूँ कि सब्ज़ी वगैरह हो गई है क्या। तो यहाँ पर ना ये चम्मच जो है उसको मैं ऐसे ही पोंछ के रख दूँगी और कढ़ाई को भी, क्योंकि धनिया जो है वो एक तरीके का है ना फलहारी है। तो अगर कुछ मैं नाज वाला काम करती हूँ ना तो फिर मैं धोती, क्योंकि कई बार ये होता है कि फास्ट मतलब अपने उसमें है ये नियम मेरा कि फास्ट नहीं है मेरा कल, लेकिन फिर भी मैं ना थोड़ा सा ऐसे सोच के चलती हूँ। और यहाँ पर ना मैं आ, मेरे पास है ना आलू का वो रखा हुआ था थोड़ा सा भुर्ता, तो फिर ना वो मैंने दो दिन पहले बनाया था और वो अभी तक रखा हुआ है। तो मैं सोच रही थी दो पराठे बना लेती हूँ और मेरा तो रात को ना फिर यही हो जाएगा, रात को मैं पराठे खा लूँगी। और ना अगर हर्षित खाएगा तो हर्षित खा लेगा। तो इस, ये सोच कर के मैंने ये आलू जिससे ख़त्म हो, फ्रिज में ज़्यादा दिन तक कोई चीज़ रखी रहती है ना तो वो मुझे अच्छी नहीं लगती है। फ्रिज ऐसे भरा भरा सा रहता है ना तो फिर वो मुझे अच्छा नहीं लगता। मुझे ऐसा लगता है कि टाइम से ना फ्रिज को देखते रहो, कुछ भी ज़्यादा दिन का। वैसे भी है ना, ये तो फ्रिज का अब चलने लग गए, नहीं तो फ्रिज में तो ऑक्सीजन जाती भी नहीं है। एक बार कोई भी खाना फ्रिज में चला गया ना तो ये समझ लो उसके अंदर ऑक्सीजन तो बिल्कुल गई नहीं है, जितनी देर तक आपने फ्रिज के अंदर खाना रखा है। तो तभी तो कहता है कि फ्रिज में से निकालते के साथ ही कुछ नहीं खाना चाहिए, थोड़ी देर रख करके और फिर खाना चाहिए। तो यहाँ पर ना मैंने पराठे बनाए, इतनी देर में ना ये धनिया भी ठंडा हो गया था। तो यहाँ पर बस मैं ना धनिया को है ना पीस लूँगी। तो तो यहाँ पर मेरा धनिया जो है वो मैंने पीस लिया था और छान भी लिया है और कंटेनर में थोड़ा सा धनिया बचा हुआ था तो वो मैंने मसाला दानी की जो डब्बी होती है ना उसी के अंदर डाल दिया है, फिल कर दिया है। और यहाँ पे जो धनिया है उसके अंदर मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी, थोड़ा ज़्यादा निकल गया था तो जो बचा है उसको मैंने नमक की जो मेरी वो है ना डेली की बर्नी जिसके अंदर से मैं ना डालती हूँ नमक खाने वगैरह में, उसमें डाल दिया। और नमक है ना उसमें से मैंने नहीं डाला है डेली वाली में से, क्योंकि थोड़ा बहुत सकरा हाथ लग ही जाता है और फिर ना थोड़ी सी नमी वगैरह भी चली जाती है। तो मैंने पैक है ना जो थैली में था पैकेट में वही मैंने इसके अंदर नमक डाला था, एक मुट्ठी भर करके डाल दिया था। और इस तरह से डाल के नमक रखो ना तो फिर धनिया वगैरह जो होता है ना, धनिया है, मिर्ची है, हल्दी है, ये है ना सारी चीज़ें ख़राब नहीं होती हैं जल्दी से, बहुत टाइम तक चल जाती है। खैर मेरा तो धनिया थोड़ा सा ही है तो वो जल्दी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन फिर भी है ना जैसे मम्मी, मेरी मम्मी है वो है ना ऐसे बहुत पाँच पाँच किलो तक ऐसे मंगा करके रख लेती हैं, दो दो पाँच पाँच किलो तक, तो फिर ना वो इसी तरह से रखती हैं जिससे कि पूरे साल भर का मतलब मंगा करके रखती थी। तो ऐसे ही नमक वगैरह डाल करके और फिर रखती थी, तो फिर ना मुझे है ना इसलिए मालूम है ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पर ना बस सब्ज़ी हो गई थी तो उसको मैंने खाली कर लिया था और रख दिया है साइड में, जिससे कि वो आ, मतलब साइड में रख दिया है निकाल करके, कढ़ाई खाली कर दिया है, बड़े बर्तन से छोटे बर्तन में कर दिया था। यहाँ पर मैंने चीनी डाली है दूध के अंदर, मैं कृषि को दूध का भोग लगा करके आ रही हूँ एक्चुअली। और चीनी में ना पता नहीं क्यों इन दिनों बहुत ज़्यादा चींटियाँ लग रही हैं, हमारे घर में कुछ ज़्यादा ही चींटियाँ हो रही हैं ऐसा लग रहा है। बारिश के मौसम में निकल आती है मैं मानती हूँ, लेकिन इस साल कुछ ज़्यादा ही निकल रही हैं। तो मैंने डेली वाला जो कंटेनर है उसके अंदर भी मैंने पता खाली कर दिया था उस कंटेनर को एकदम, क्योंकि उसमें बहुत चींटियाँ लग रही थी। मुझे लग रहा था कि पता नहीं है ना ये डब्बा ख़राब हो गया है क्या, तो फिर मैंने अब थैली लगा करके रख दिया है। आज है नेक्स्ट डे और ये भी मैं बस है ना नहा करके आई हूँ। आज संडे है तो वॉशरूम साफ़ करना, बाथरूम साफ़ करना, ये सारी चीज़ें करना, और तो नहाते नहाते थोड़ा सा टाइम लग ही जाता है। और फिर बाल भी धोती हूँ संडे की संडे, क्योंकि डेली वाले दिन में तो है ना टाइम नहीं मिलता है, हर्षित का स्कूल रहता है तो। और यहाँ पर बस है ना मैंने मांग वगैरह भर ली थी।
और करने लग गई थी आरती, क्योंकि आज संडे है तो इतना सुबह का वो नहीं रहता है, बाद में ही ब्रेकफास्ट वगैरह बनता है। तो यहाँ पर मैंने सूजी के चीले बना लिए थे और साथ में सूजी के टोस्ट भी बना लिए थे। चटनी रख दी थी धनिया टमाटर की और साथ में टोमेटो सॉस रख दिया था। तो यही था आज का नाश्ता और उसके बाद में अभी मैं कर रही हूँ खाने की तैयारी। तो आज मैं राजस्थान की स्पेशल सब्ज़ी, जो गट्टे की सब्ज़ी होती है, वही बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने बेसन ले लिया था, हल्दी, अजवाइन, नमक और लाल मिर्ची डाल करके और इसका एक डोर बना लूँगी। थोड़ा सा इसके अंदर मैं ना दही डालूँगी जिससे कि गट्टे जो हैं वो सॉफ्ट बने, बहुत ज़्यादा टाइट गट्टे बन जाते हैं ना तो फिर अच्छे नहीं लगते। मतलब हम राजस्थानी लोग तो खा लेते हैं, लेकिन ये यूपी के लोग हैं ना, जैसे हर्षित के पापा, इनसे नहीं खाए जाते तो फिर इसलिए मैं थोड़ा सा दही ऐड करूँगी और दही से ना टेस्ट भी अच्छा आ जाता है, एक अलग ही लेवल का हो जाता है और मैं बिना प्याज लहसुन की बनाऊँगी। तो अगर आप प्याज लहसुन की खाते हैं तो बस तड़का लगाते समय आपको प्याज लहसुन डालना होगा। तो दही के अंदर ही गुद गया था, थोड़ा सा एक दो बूंद पानी डालने की ज़रूरत पड़ी थी तो वो मैंने यहाँ पर डाल लिया डोर जो होता है ना वो थोड़ा सा टाइट करके ही बनाना होता है, नहीं तो फिर ना, नहीं तो ये गट्टे जो होते हैं वो पानी में जा कर के टाइट हो जाते हैं मतलब ज़्यादा ही वो हो जाते हैं। टाइट वाले हाँ। हार्ड हार्ड मुँह में मतलब हाथ से टूटते ही नहीं है। तो यहाँ पे बस मैंने गोल गोल बना लिए थे। शेप आप कोई सा भी आप बना सकते हो। आजकल तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के गट्टे बनने लग गए। लेकिन ट्रेडिशनल तो यही है कि गोल गोल बना करके उन्हें काट काट, कट किया जाए आलू की तरह या फिर लंबे लंबे बनाए जाए। तो यहाँ पर मैंने इनको रोल करके और ना बस पानी को बॉईल करने के लिए रख दिया था। पानी बॉईल हो जाता है ना, उसके बाद में इन गट्टों को डाला जाता है। तो यहाँ पर मैंने ना पानी बॉईल हो गया था तो यहाँ पर मैंने इनको ना डाल दिया था इसके अंदर ही, जिससे कि ये हो जाए। और इधर मैं एक है ना वो बना ले रही हूँ, पेस्ट तैयार कर ले रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने कसूरी मेथी ली थी, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर मैंने इसके अंदर ऐड किया है। और आप चाहें तो जीरा पाउडर होता है ना, वो भी आप ऐड कर सकते हैं। मैं साथ में ना कश्मीरी लाल मिर्ची डाल रही हूँ, जिससे कि कलर अच्छा आए, क्योंकि हमारी जो ये मिर्ची है ना तीखी तो काफ़ी है, लेकिन कलर नहीं देती है। और साथ में मैंने यहाँ पे डाल दिया है दही, थोड़ा ज़्यादा सा करके ही डालेंगे, जैसे दही वाले आलू होते हैं ना, उस टाइप में बन जाएगी ये सब्ज़ी और काफ़ी अच्छी लगती है। क्योंकि मैं बिना प्याज लहसुन की बना रही हूँ ना तो कुछ तो इसके अंदर ऐसा करना पड़ेगा जिससे कि है ना, ये सब्ज़ी जो है वो थोड़ी अच्छी लगे। वैसे सिंपल बनाओ ना तब भी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन है ना थोड़ा फ्लेवर दे दो ना तो हर्षित के पापा को भी पसंद आ जाती है। तो यहाँ पर ना मैंने बना करके साइड में रख दिया जिससे मसालों में दही अच्छे से चला जाए। यहाँ पर मैंने एक गट्टा निकाल करके देखा था कि हो गए हैं क्या तो ये ऑलमोस्ट हो ही गए थे। तो थोड़े से निकाल करके कट कर लूँगी, इतनी देर में जो थोड़े बहुत उसके अंदर पड़े हैं ना वो भी हो जाएँगे। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से ना कट करके बीच में से और ऐसे जैसे आलू कट करते हैं ना उस टाइप में मैंने इनको कट कर लिया था।
तो यहाँ पर मैंने तेल डाल दिया था, उसके बाद में मैंने ना कसूरी मेथी डाली थी, साथ में जीरा डाल दिया था और जो ये पेस्ट तैयार करके रखा है ना, इस पेस्ट को भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। और आज है ना, मैं पता है अपने पुराने वीडियोस देख रही थी पाँच साल पहले के तो मुझे है ना इतना वो लग रहा था कि मैं कैसे पहले ना जॉइंट फैमिली में नीचे रहती थी और फिर ना कैसे भाग भाग करके काम करती थी। लेकिन वही है कि सबकी सब वही है ना कि सबको अपनी किस्मत का ही मिलता है। किसी किसी की किस्मत ऐसी होती है कि वो कितना भी कर ले, उसको है ना वो नहीं मिलता नाम मतलब कि इसने किया है जीवन में कुछ। खैर छोड़िए, वही है कि है ना सबको है ना भगवान देख रहा है सब कुछ। और यहाँ पर ना मैंने जो है गट्टे में ना डाल दिए थे और उसके बाद में मैंने नमक भी ऐड कर दिया। नमक मैंने गट्टों में भी डाल दिया था, इसलिए इस समय ना थोड़ा कम ही जो है वो डालना है नमक। छोटे छोटे मिनी समोसे कितने क्यूट लग रहे हैं ना। समोसे की शेप है, अंदर क्या भर रहा है? जैसे शादी ब्याह में बनती है ना कचौड़ी, वैसा वाला है ये दाल पीस के भरा हुआ। पापा को मना है सारी चीज़ों की, लेकिन घर में नहीं बनाएँगे तो बाज़ार से लेकर के खाएँगे खाएँगे ज़रूर। अभी बस आरती करने के लिए बैठी हूँ, दिया भी जला लिया है। बस मैंने सोचा कि पहले वीडियो को एंड कर लेती हूँ, कि जिससे कि ये है ना साइड से ना अपलोड होती रहेगी, अपलोडिंग पर लगा दूँगी। और यहीं पर ही बैठ कर के वॉइस ओवर कर रही थी कृषु के पास में, यहीं पर ही बैठ गई थी और बैठे बैठे ही मैं कर रही थी और टाइम होता जा रहा था, तो वॉइस ओवर करते करते ही है ना मैंने दिया वगैरह भी जला लिया, लगा दिया। अब खैर मैं आरती करने जा रही हूँ और इस वीडियो को भी इतना ही रखना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी, अगर आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना खूब सारा ध्यान रखिए और कमेंट ज़रूर कर दिया कीजिए, मुझे कमेंट्स को पढ़ना अच्छा लगता है। हाँ, इन दिनों मैं थोड़ा सा ऐसे ही डल हो रही हूँ, थोड़ा सा डाउन हो रही हूँ इमोशनली, थोड़ा सा ऐसे हो रही हूँ वीक, तो मैं कमेंट्स के रिप्लाई नहीं कर रही हूँ, लेकिन है ना आपके कमेंट्स तो मैं पढ़ती हूँ और मुझे मोटिवेशन भी मिलता है थोड़ा सा कि मुझे व्लॉग्स बनाने चाहिए। मैं ही नहीं, आप लोग भी मुझे मिस करते हैं। तो बस इस यही सब चीज़ों को सोच करके अगर हो सके तो कमेंट्स भी कर दिया कीजिए और लाइक तो ज़रूर कर दिया कीजिए। चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राधे राधे, हरे कृष्णा।